हेलो स्टूडेंट, तो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि सिस्टम क्या होता है, System Design क्या होता है और system analysis क्या होता है। जो system analysis and design, इसका ओवरव्यू हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं सिस्टम क्या होता है। तो देखिए यहाँ पे कुछ मैंने फॉर्मल डेफिनेशंस लिख रखी है। तो इसको स्टार्ट करने से पहले एक एग्जाम्पल के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं कि सिस्टम क्या है। तो जैसे देखिए आपका कंप्यूटर सिस्टम ही ले लीजिए, जिसके अंदर आपके पास क्या होता है, इनपुट डिवाइस, ओके, और क्या होता है आपके पास आउटपुट डिवाइस, और मान लीजिए ये सेंटर के अंदर क्या है आपके पास सीपीयू। सीपीयू के अंदर क्या क्या होता है आपके पास, कंट्रोल यूनिट, रजिस्टर्स और क्या हो गया आपके अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट, जिसे आप क्या बोलोगे, एएलयू बोलोगे, ओके। तो देखिए ये जो आपका सीपीयू है जिसके अंदर आपके पास तीन तरह के एलिमेंट्स है, सीयू, रजिस्टर और एएलयू। अगर ये आपस के अंदर इंटरेक्ट करते हैं तो इसे हम क्या बोलेंगे, इंटर रिलेटेड एलिमेंट्स। क्या बोलेंगे, इंटर रिलेटेड एलिमेंट्स। ऐसे एलिमेंट्स जो आपस के अंदर इंटरेक्शन करें उसे हम क्या बोलेंगे, इंटर रिलेटेड एलिमेंट्स। और ऐसे एलिमेंट्स जो इसके अलावा बाहर है, जैसे इनपुट डिवाइस, ये किससे इंटरेक्ट करेगी, आपके सीपीयू से। आउटपुट डिवाइस ये किससे इंटरेक्ट करेगी, आपके सीपीयू से। तो इसको हम क्या बोलेंगे, इंटरडिपेंडेंट एलिमेंट्स। क्या बोलेंगे, इंटरडिपेंडेंट एलिमेंट। तो सिस्टम मोटे तौर पे ऐसे आप समझ सकते हो कि ऐसे सेट ऑफ एलिमेंट्स का जो इंटर रिलेटेड भी हो और इंटरडिपेंडेंट भी एलिमेंट हो, उनको हम क्या बोलेंगे, सिस्टम। तो देखिए मोटे तौर पे ये दोनों यही टर्म हो गई, जैसे इंट्रा, इंट्रा और इंटर दोनों टर्म के बारे में आपने सुन रखा है। और इंट्रा और इंटर का कंसेप्ट हम आगे जो कपलिंग, कोहेजन और कपलिंग के बारे में भी पढ़ने वाले हैं, उसके अंदर आपको चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। तो अगर ये इंटर रिलेटेड और इंटरडिपेंडेंट एलिमेंट्स आपस के अंदर एक साथ मोटे तौर पे वर्क करते हैं तो उसे हम क्या बोलेंगे, सिस्टम बोलेंगे। सिस्टम का सीधा सा कंसेप्ट है, आपने कुछ इनपुट दिया, सिस्टम ने उसको प्रोसेस किया और उसको आउटपुट में कन्वर्ट कर दिया, ओके। तो यही चीज़ जो डेफिनेशंस लिखी हुई है उसके अंदर लिखी हुई है। चलिए इसे हम समझने की कोशिश करते हैं क्या लिखा हुआ डेफिनेशंस के अंदर। System may be defined as an orderly arrangement of a set of interrelated and interdependent element. Set of interrelated and interdependent elements that operate collectively to accomplish some common purpose or a goal. तो सिस्टम किसे कहते हैं हम, ऐसे सेट जो इंटर रिलेटेड हो और इंटरडिपेंडेंट हो और उनका काम क्या रहेगा, किसी पर्टिकुलर टास्क को या गोल को अकम्प्लिश करना। तो कंप्यूटर का काम क्या रहता है, हम जो इनपुट देते हैं उसको प्रोसेस करता है और उसको आउटपुट में कन्वर्ट करता है। सेम इसी डेफिनेशन को दूसरे तौर पे लिखा हुआ है, System is a group of elements और components which work together to accomplish a common task. तो ये एक साथ वर्क करेंगे और किसी पर्टिकुलर टास्क को ये अकम्प्लिश करेंगे।
तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे एग्जाम्पल्स लिखे हुए हैं मैंने ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए। तो देखिए a computer system contains processor, memory a power supply, तो इसके बारे में अभी हम चर्चा कर ही चुके हैं। नेक्स्ट देखिए कंप्यूटर सिस्टम, बायोलॉजिकल सिस्टम। अब बायोलॉजिकल सिस्टम मीन्स आप क्या समझते हैं? बायोलॉजिकल सिस्टम के अंदर ह्यूमंस आ गए, एनिमल्स आ गए। अब ह्यूमंस कैसे सिस्टम है? देखिए ह्यूमंस क्या करता है, हमारे जो सेंसर्स है, ठीक है, हमारी इंद्रियों है, इंद्रिया इंद्रिया, उनसे हम क्या करते हैं, चीज़ों को सेंस करते हैं। जैसे आंखें हैं तो उससे क्या करते हैं, हम देखने का काम करते हैं और चीज़ों को हम देखते हैं, आइडेंटिफाई करते हैं। अच्छा ये किताब है, किस सब्जेक्ट की है, आ, कौन से सब्जेक्ट की है, कंप्यूटर की है, कंप्यूटर के अंदर कौन से सब्जेक्ट की है, तो ये किताब मैं पढ़ रहा हूँ system analysis and design की। तो ये मेरे कहाँ काम आ सकती है, जब भी एक बड़े प्रोजेक्ट के ऊपर मैं काम करूँगा या सॉफ्टवेयर डेवलप करूँगा वहाँ पर मेरे ये काम आएगी। ओके, तो इस तरीके से ह्यूमन भी क्या करता है, इंटरेक्ट करता है और रिएक्ट करता है। इसलिए ह्यूमन भी क्या एक तरह का सिस्टम है। एनिमल्स को हम जैसा बोलते हैं वैसे वो करते रहते हैं। ओके, जैसे दुधारू गाय है तो वो दूध देने का काम करती है। बिजनेस, बिजनेस कैसे सिस्टम है, तो देखिए बिजनेस का मेन उद्देश्य क्या रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना। तो जो सीईओ होगा या मैनेजर होगा किसी बिजनेस का, उसका काम क्या रहेगा, हम अपने बिजनेस को ज़्यादा से ज़्यादा एंड यूज़र तक पहुंचाना। तो उसके लिए मार्केटिंग स्ट्रेटेजी बनाएगा, वो कोशिश करेगा कि उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास एडवर्टीजमेंट के थ्रू उसको पहुंचाएगा, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेक्ट हो, उसके बिजनेस के वहाँ आए, उसको परचेज़ करें या जो भी रिक्वायरमेंट है बिजनेस की उसको फुलफिल करें और वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाए। तो देखिए इसके अंदर इनपुट किसने दिया, कस्टमर ने, और आउटपुट के रूप में क्या है, उनको प्रॉफिट मिला, किसको, बिजनेस को। इसके अलावा भी एग्जाम्पल्स है, होटल्स है, लाइब्रेरी है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है। कॉलेज यूनिवर्सिटी किस तरीके से सिस्टम है बताइए आप मेरे को। स्टूडेंट है तो कॉलेज का काम क्या रहता है, स्टूडेंट आएगा, आफ्टर ट्वेल्थ की बात कर रहा हूँ मैं, ट्वेल्थ स्टूडेंट आएगा और वो अपनी पढ़ाई पूरी करेगा और उसको क्या मिल जाएगी, डिग्री मिल जाएगी, ग्रेजुएट हो जाएगा वो। तो ये कहाँ रह गया, किसका काम रह गया, आपके कॉलेज का या यूनिवर्सिटीज़ का। और भी एग्जाम्पल्स है, देखिए वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन का क्या काम है, कपड़े धोना, और आज के समय तो सुखा के भी ले आती है या मतलब आधे सूखे हुए कपड़े आ जाते हैं, तो वॉशिंग मशीन क्या करेगी, कपड़े धोएगी और उसको बाहर आउटपुट में निकाल देगी। ह्यूमंस हमने देख ही लिया, एनिमल्स, बिजनेस देख लिया, रॉकेट्स, डैम्स हो सकते हैं, आपका सोलर सिस्टम हो सकता है, चेयर्स हो सकती है, वेदर फोरकास्टिंग हो सकती है, वेदर की डेटा कैलकुलेट करना। तो ये सारे के सारे मोटे तौर पे क्या है, एक सिस्टम है। ओके, तो जो भी चीज़ें इनपुट के अंदर लेगा उसको प्रोसेस करेगा और आउटपुट के अंदर देगा। तो ये जो सारी चीज़ें थी किसकी थी, सिस्टम की। अगर आप लिखना चाहें तो लिख लीजिए, नहीं तो आप इसका स्नैपशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट अब हम पढ़ने वाले हैं system analysis.
तो देखिए System Analysis, तो System Analysis का क्या मतलब है, जो आपका सिस्टम है उसको एनालाइज करना। तो एग्जाम्पल के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए मार्केट के अंदर, इसका एग्जाम्पल मैं बिजनेस सिस्टम के थ्रू ले रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो। तो मान लीजिए मार्केट के अंदर आप खुद की एक मोबाइल कंपनी चालू करना चाहते हैं, ओके। तो क्या आप, अ, मार्केट में डायरेक्ट आ जाएंगे और आपकी कंपनी स्टार्ट कर देंगे? नहीं, ऐसा नहीं होगा। आपको क्या करना पड़ेगा, पहले जो मार्केट के अंदर पहले से ही मोबाइल की जो कंपनी चल रही है उसको क्या करना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा। तो देखिए जैसे मान लीजिए आप एक्स वाई जेड नाम की कोई कंपनी खुद की चालू करना चाहते हैं, तो आप सबसे पहले क्या करोगे, मार्केट के अंदर किस किस, अ, देश की कंपनी चल रही है, ओके, उनका आप क्या निकालोगे, परसेंटेज आइडेंटिफाई, आइडेंटिफाई करोगे। तो वैसी बात है, अभी मार्केट कैप्चर है सबसे ज़्यादा चाइना का है, इंडिया का कैप्चर बहुत कम है, मतलब इंडिया की जो कंपनीज है वो बहुत कम मार्केट शेयर कर रही है। तो एक चीज़ आपको पता चल जाएगी कि हाँ हमारा जो कंपटीशन है वो चाइनीज़ मार्केट से ज़्यादा है। फिर आप रेट आइडेंटिफाई करोगे कि जो रेट वो आइडेंटिफाई, जिस रेट के अंदर चाइनीज़ कंपनी अपने माल को दे रही है, दे रही है मार्केट के अंदर, क्या उस रेट के अंदर हम भी अपने जो मोबाइल बनेंगे उसको दे पाएंगे क्या, ओके। उसके बाद आप क्या करोगे, उनकी सेल निकालोगे कि वो उनकी सेल कितनी हो रही है, पर ईयर कितनी सेल हो रही है। उसके बाद उनका प्रॉफिट कितना हो रहा है। उसके बाद आप क्या करोगे, उसके क्या निकालोगे आप, ये पब्लिक, पब्लिक के अंदर किस तरीके से इसकी जो स्ट्रेटेजी है काम कर रही है, एडवर्टीजमेंट वो किस तरीके से कर रहे हैं, ओके। तो ये बहुत सारे फैक्टर्स रहते हैं इसके अंदर अगर आपको कोई बिजनेस सेटअप करना होता है। तो ये एक तरीके से पूरा आप क्या समझ सकते हो, एक सिस्टम है। और अगर आपको नया सिस्टम इंट्रोड्यूस करना है, आप अगर एक नई कंपनी चालू करना चाहते हो, तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले से ही जो कंपनी चल रही है उसको क्या करना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा। इसलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, System Analysis. तो आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि मेरी कंपनी है वो मैं उसको कैसे चलाऊंगा। और सबसे बेस्ट तरीका क्या है, जो पहले सिस्टम चल रहा है उसको आप आइडेंटिफाई कीजिए या उसको एनालाइज कर दिए। अब एनालिसिस, एनालिसिस के अंदर आपको ये भी ध्यान देना होगा कि जो कंपनी पहले से ही सेल कर रही है वो किस किस सेक्टर के अंदर ज़्यादा फोकस कर रही है, क्या वो कोई एज फैक्टर के ऊपर वर्क कर रही है, जैसे क्या वो स्टूडेंट को ज़्यादा टारगेट कर रही है, क्या वो एज्ड पीपल है उनको ज़्यादा टारगेट कर रही है, एजुकेटेड को ज़्यादा टारगेट कर रही है, नॉन एजुकेटेड को ज़्यादा टारगेट कर रही है, मिडिल क्लास को ज़्यादा टारगेट कर रही है, या अपर क्लास जो फर्स्ट क्लास पीपल है उनको ज़्यादा टारगेट कर रही है। तो बहुत सारी रिसर्च होती है, उसके बेस के ऊपर आप अपनी कोई भी कंपनी क्या कर सकते हो, बिजनेस प्रोफाइल को सेटअप कर सकते हो मार्केट के अंदर, ओके। तो इस एग्जाम्पल से मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा। तो वही चीज़ें इसके अंदर लिख रखी है, देखिए डेफिनेशन के अंदर, system analysis is a process, way और method of studying and observing a system to know हाउ इट वर्क्स, किस तरीके से वो सिस्टम क्या करेगा, काम करेगा, and to identify its goal and purpose. अगर वो काम करेगा तो उसका गोल क्या होगा, उसका पर्पस क्या होगा। गोल क्या होगा अगर आप मोबाइल कंपनी चलाएंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास मेरा प्रोडक्ट बेचा जा सके, और पर्पस क्या है, प्रॉफिट। ऑब्वियसली बात है, बिजनेस का क्या काम रहता है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमाना। एक और फॉर्मल डेफिनेशन देखिए, system analysis is conducted for the purpose of studying a system और its parts in order to identify its objective. क्या है ऑब्जेक्टिव, कि आप ये सिस्टम क्यों बनाना चाहते हैं। ओके, तो उसके लिए आपको क्या करना ज़रूरी है, system analysis करना ज़रूरी है। It ensure that every component of system should work correctly. हर एक जो कंपोनेंट है सिस्टम का वो सही काम करना चाहिए। ऑब्वियसली सही बात है, सेल सही तरीके से काम करना चाहिए, मार्केटिंग स्ट्रेटेजी आपकी सही तरीके से काम करनी चाहिए। आप प्रोडक्शन किए जा रहे हो मोबाइल्स का और पता चला आपकी सेल ही नहीं हो पा रही है, वो सेल क्यों नहीं हो पा रही उसके लिए भी आपको एंड यूजर तक जाके आइडेंटिफाई करना पड़ेगा। पता चला जिस प्लेटफॉर्म का आप यूज़ कर रहे हो वो मार्केट से अभी आउट हो चुका है, आप मार्केट में कोई और प्लेटफॉर्म हो आ चुका है, उसका आपको यूज़ करना चाहिए। इसलिए जो आम उपभोक्ता है उसको आपके सिस्टम को या आपके मोबाइल को यूज़ नहीं कर पा रहा है। तो बहुत सारे फैक्टर होते हैं, तो ओवरऑल सारे कंपोनेंट्स को आपको ध्यान में रखना चाहिए। It specifies what a system should do, आपका सिस्टम क्या कर सकता है उसको बताता है। कौन, system analysis. तो ये ध्यान रखना आप, system analysis क्या बताएगा, आपका सिस्टम क्या कर सकता है। Okay, what system should do, आपका सिस्टम क्या क्या करना चाहिए। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, System Design. तो देखिए अभी तक हमने क्या क्या पढ़ लिया है, हमने पढ़ लिया है सिस्टम क्या होता है। ओके, और सिस्टम के बाद हमने क्या देखा, system analysis, सिस्टम को एनालिसिस करना। अब हम क्या देखेंगे, सिस्टम को डिज़ाइन करना। क्या देखेंगे, सिस्टम को डिज़ाइन करना। तो देखिए एक सिस्टम पहले से ही था एग्जिस्टिंग स्टेट के अंदर, उसको हमने देखा, उसके बारे में जाना, और फिर हमने क्या किया, उसका एनालिसिस किया कि रियल टाइम के अंदर वो जो सिस्टम है मार्केट के अंदर कैसे काम कर रहा है। जो फ़ोन मोबाइल कंपनी है हाल फिलहाल अभी के स्टेज के अंदर मार्केट में जो भी कंपनीज वो किस तरीके से काम कर रही है। ओके, और अब मैं क्या करूँगा, उन सब का जो एनालिसिस है, एनालिसिस मतलब क्या हो गया, उनके ऊपर जो मैंने रिसर्च किया है उस रिसर्च का यूज़ करते हुए मार्केट के अंदर क्या करूँगा, मेरा खुद का एक सिस्टम लेके आऊँगा। उसके लिए अब मुझे क्या करना है, उसको डिज़ाइन करना है। ओके, तो ये किस फेज़ के अंदर आएगा आपका, System Design फेज़ के अंदर। तो वही चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई देखिए, It is a process of planning a new system और रिप्लेसिंग एन एग्जिस्टिंग सिस्टम। ये क्या एक प्रोसेस है जिसके अंदर क्या होगा, एक नया सिस्टम या तो आप लेके आए हो, नया कंसेप्ट लेके आओ, ये क्या होगा, दूसरा पहले से ही जो सिस्टम चल रहा है उसको क्या करोगे आप, रिप्लेस कर दोगे। तो इसका एग्जांपल जैसे आपके Operating System जो एंड्रॉयड आया है, पहले क्या था, दूसरे कंसेप्ट चल रहे थे, उसके बाद आपका मोबाइल के अंदर कौन सा कंसेप्ट आया, एंड्रॉयड Operating System वाला, जिन्होंने पुराने वाले सारे मार्केट के जो इक्विपमेंट्स हैं उन सबको क्या कर दिया, रिप्लेस कर दिया, और मार्केट के अंदर एक तरीके से बूम आ गया था। It is done by defining its components और modules to satisfy the specific requirement. तो जो मेजर चेंजेस हुए थे एंड्रॉयड जो मार्केट के अंदर है, उसका रीज़न क्या था, एंड यूजर्स जो है हमारा वो क्या कर पा रहा था, मोबाइल का सही तरीके से यूज़ नहीं कर पा रहा था। वो क्या कर रहा था, जब कंप्यूटर के ऊपर जब वर्क कर रहा था तो उसको क्या लग रही थी, चीज़ें आसान लग रही थी, ओके। और जब वो मोबाइल के ऊपर वर्क कर रहा था, काम तो वो आसान से कर पा रहा था, पर जितनी चीज़ें कंप्यूटर के अंदर कर पा रहा था उतनी एफिशिएंसी वर्क वो मोबाइल के अंदर नहीं कर पा रहा था। तो उसको बार बार कहाँ स्विच करना पड़ा था, हर काम के लिए कंप्यूटर के ऊपर स्विच करना पड़ रहा था, ओके। और ये कंप्यूटर पोर्टेबल भी नहीं है, इसलिए जो हमारी कंपनीज है, बिजनेस से जो बिजनेस माइंडेड जो पर्सन होते हैं, उन्होंने क्या किया, इस पूरे के पूरे कंप्यूटर को कहाँ एम्बेड करने की कोशिश की, आपके मोबाइल के अंदर। तो इन्होंने खुद ने क्या कर दिया, एक एंड्रॉयड ओएस बनाया, जिसके थ्रू क्या हो गया, सारी चीज़ें इन हैंड या हैंडी या पोर्टेबल वे के अंदर आपको मोबाइल के अंदर मिल गई। तो ये देखिए पूरा का पूरा एक System Design का पार्ट है, पूरा सिस्टम का पार्ट है। सबसे पहले सिस्टम चल रहा था, उसको पहले वाले सिस्टम को एनालिसिस किया, मार्केट की नीड्स यानी कि क्या हम अच्छा कर सकते हैं, क्यों अभी भी जो लोग हैं मोबाइल से नहीं कनेक्ट हो पा रहे हैं, और उसको क्या किया, जो भी रिक्वायरमेंट थी उसको क्या कर दिया, एक मोबाइल के अंदर उन्होंने पुट ऑन कर दिया जो भी इसकी रिक्वायरमेंट थी। तो उस फेज को हम क्या बोलेंगे, system design. System design focuses on how to accomplish the objective of the system. तो ये जो फोकस करता है किसके ऊपर करता है, आपका हाउ के ऊपर, कि भाई हमें ये करना तो है पर हम ये कैसे करेंगे। और आपका system analysis फेज था वो किसके ऊपर वर्क कर रहा था, वोट, क्या क्या करना है, और डिज़ाइन क्या बताएगा, कैसे करना है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको ये वाला वीडियो पसंद आया होगा, जिसके अंदर हम, जिसके अंदर हमने तीन चीज़ें देखी, सिस्टम क्या होता है, system analysis क्या होती है और System Design क्या होता है। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आप ले सकते हो, ओके। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, जब तक पढ़ते रहो और आगे बढ़ते रहो। Thank you.